हेलो गाइस, तो आज हम करने वाले हैं SSC CGL all India weekly live test tier 1 के लिए जीए वीडियो सॉल्यूशन। तो इसमें वो सारे क्वेश्चंस हम करने वाले हैं जो आपके इस लाइव टेस्ट के अंदर आए थे। उनके जितने भी क्वेश्चंस हैं उनका डिस्कशन हम यहाँ पर लाइव वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। इसके अलावा वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Oliveboard APP आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया होगा। फर्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर आपका टेस्ट के अंदर पूछा गया था वो था resolved uniting nations in a divided world is an autobiography of which of the following. इनमें से किसकी ये ऑटोबायोग्राफी है? तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा बैन की मून। ये यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल रह चुके हैं पहले बन की मून, उनकी ये ऑटोग्राफी है जिसका नाम है resolved united nations in a divided world. और इस बुक को किसने पब्लिश किया है? हार्पर कोलिंस ने इसको पब्लिश किया है। दूसरी चीज़ जो आपको याद रखनी है कि यूएन के अभी फिलहाल में करंट यहाँ पर जो सेक्रेटरी जनरल हैं, ठीक है, जो सेक्रेटरी जनरल है वो कौन है? तो अभी फ़िलहाल में वापस से रीअपॉइंट हुए हैं कौन? अंटोनियो गुटेरेस, ठीक है। तो ये चीज़ें जो हैं आपको याद रखनी है, इससे जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं वो साथ साइड बाय साइड आप याद करते हुए चल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है, who was declared as national icon by election commission of India recently. इनमें से यहाँ पर किसको चुना गया है as national icon election commission of India ने जिनको डिक्लेयर किया है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर पंकज त्रिपाठी। पंकज त्रिपाठी जो कि आपके एक्टर हैं, उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने यहाँ पर नेशनल आइकन इधर डिक्लेयर किया है। तो याद रखना इनको इस ऑनर के लिए चूज किसने किया? जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है हमारे राजीव कुमार जी, उन्होंने इनको चूज किया। उसके अलावा अभी हाल ही में डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर की भी यहाँ पर नियुक्ति हुई। तो अगर आपसे पूछेगा who is the deputy election commissioner, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आर के गुप्ता, यानी कि राजीव कुमार गुप्ता जो है उनको अभी रिसेंटली अपॉइंट किया गया था as the deputy election commissioner. Next is here Tele MANAS initiative is related to. ये टेली मानस जो है ये किससे रिलेटेड है? तो याद रखना ये आपका मेंटल हेल्थ से रिलेटेड है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर फर्स्ट। तो tele mental health assistance and network across state, ये इसका फुल फॉर्म है। तो टेली से तो ये टेली हो गया और एम से हो गया मेंटल, एस से यहाँ पर क्या हो जाता है असिस्टेंट। तो एम से हो गया मेंटल हेल्थ, ए से हो गया असिस्टेंस, एन से हो गया networking, A across and S for states. तो ये इसका फुल फॉर्म है। ये इनिशिएटिव चलाया गया है। कर्नाटक का एक सेम इसी टाइप का इनिशिएटिव हुआ था इसी नाम से, मानस नाम से। तो इसको लॉन्च किया किसने? निमहांस जो है institute, national institute of mental health and neuro sciences by Mansukh Mandaviya, उन्होंने इसको क्या किया है? लॉन्च किया है। ये 24/7 का एक मेंटल हेल्थ फैसिलिटी है जो वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे जो है उसको क्या किया गया था? लॉन्च किया गया था। याद रखना मेंटल हेल्थ और न्यूरो साइंसेस से रिलेटेड जितने भी यहाँ पर प्रोग्राम्स हैं वो चलाए गए हैं नेशनल मेंटल हेल्थ प्रोग्राम के तहत। तो इसको ट्वेंटी सिक्स्थ कॉन्वोकेशन जो रहा निमहांस का, उसमें इसको लॉन्च किया गया।
Next question, under article triple one which veto is not enjoyed by the president of India. इनमें से कौन सा वीटो जो है वो प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति को नहीं मिलता है या एज सच इंजॉय नहीं कर पाते हैं? ऑप्शन है आपके absolute veto, suspensive veto, pocket veto या फिर क्वालिफाइड वीटो। वीटो वैसे तो जनरली ये सारे वीटो पावर्स होते हैं प्रेसिडेंट के पास में, लेकिन इनमें से एक जो ऐसा वीटो पावर है जो जनरली जिसको ओवरराइड कौन कर सकता है, लेजिस्लेशन यानी कि जो आपका लेजिस्लेटिव होता है वो इसको ओवरराइड कर सकता है। तो याद रखना ये तीन टाइप के यहाँ पर जो फेमस वीटो होते हैं प्रेसिडेंट के पास में वो होते हैं absolute, suspensive and pocket veto. Absolute veto जो है यहाँ पर पावर जो होती है प्रेसिडेंट की, वो क्या पावर होती है कि वो किसी भी एक बिल के रिगार्डिंग उसको क्या करके रख सकता है, उसको अपने पास में रोक के रख सकता है, अपनी सहमति देने के लिए उसके ऊपर कुछ रोक के रख सकता है कि मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि इसके ऊपर मैं कोई सहमति दूंगा कि नहीं दूंगा। ये जनरली बिल क्या होते हैं कि किसी एक चीज़ को कानून बनाने के लिए एक बिल पास होता है जो कौन पास करती है, पार्लियामेंट के दोनों सदन पास करके देते हैं। फिर ये जाता है प्रेसिडेंट के पास में, जिसके वजह से यहाँ पर प्रेसिडेंट जो है या तो वो उस पर सहमति दे सकता है या उसको रिजेक्ट कर सकता है कि नहीं। तो याद रखना वो रिजेक्ट नहीं कर सकता, वो वापस किसके लिए दे सकता है, वापस कंसिडरेशन के लिए दे सकता है कि आप इसके ऊपर दोबारा से गौर करिए, इसके अंदर कुछ चेंजेस करिए जो आपको लगते हैं। और अगर उसके बाद में भी पार्लियामेंट या संसद जो है वो चाहे चेंजेस करके या बिना चेंजेस के दोबारा से उस बिल को दोनों सदन में पास करके भेज देती है, तो प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति को उसके ऊपर सहमति देनी ही पड़ती है। वो ना तो मना कर सकता है ना उसको आगे होल्ड करके रख सकता है, अपने पास रख सकता है। तो एब्सोल्यूट वीटो वो होती है जिसमें राष्ट्रपति के पास ये पावर होती है कि वो किसी भी एक बिल के ऊपर सहमति देने से पहले उसके ऊपर थोड़ा टाइम ले सकता है, और ऐसा कोई डेफिनेट टर्म नहीं दिया हुआ है, कोई टाइम पीरियड नहीं दिया हुआ है जहाँ तक मतलब उसको बोला जाए कि हाँ तब तक के लिए ही वो अपनी सहमति दे सकता है, तो ऐसी कोई फिक्स टर्म है नहीं। उसके बाद में आता है सस्पेंसिव वीटो। सस्पेंसिव वीटो ये प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति का पावर होता है किसी भी एक बिल को पार्लियामेंट पे रिटर्न करने के लिए, संसद को वापस भेजने के लिए, किस चीज़ के लिए कि आप इसको कंसिडर करिए, इसके ऊपर और थोड़ा गौर करिए और फिर बताइए, तो इसको बोला जाता है सस्पेंसिव वीटो। फिर आता है पॉकेट वीटो, मतलब ऐसे समझ लो राष्ट्रपति ने अपनी जेब में डाला उसको, उस बिल को और फिर भूल गए, अपने पास रोक के रख लिया। यानी कि यहाँ पर पावर क्या होती है, पावर होती है प्रेसिडेंट राष्ट्रपति के पास में कि ये किसी बिल के ऊपर जो अपनी सहमति है उसको रोक के रख सकते हैं इनडेफिनेट पीरियड ऑफ टाइम, यानी कि अनिश्चित काल के लिए, इसको कहा जाता है पॉकेट वीटो। क्वालिफाइड वीटो क्या होती है, ये ऐसी वीटो है जो यहाँ पर लेजिस्लेचर जो है वो उसको क्या कर सकता है, अगर लेजिस्लेचर के पास में हायर मेजॉरिटी है, भा, भारी बहुमत है, तो वो इस चीज़ को यहाँ पर क्वालिफाइड वीटो जो है इसको हटा सकता है और राष्ट्रपति उस क्वालिफाइड वीटो का यहाँ पर फायदा फिर नहीं उठा सकता। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, Central Zoo Authority was established in which year through an amendment to the Indian Wild Life Protection Act 1972। देखो भारतीय वन्य जीव जो प्रोटेक्शन यानी कि संरक्षण अधिनियम जो आया था वो आया था आपका 1972 के अंदर। अब यहाँ पर एक सेंट्रल जू अथॉरिटी यानी कि केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण जो है उसकी स्थापना कौन से वर्ष में की गई थी और अमेंडमेंट करके इसको इंक्लूड कर दिया गया कौन से ईयर में, तो आंसर क्या हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा मैम 1992 के अंदर इसको स्थापित किया गया था, अमेंडमेंट किया गया था Indian wild life protection act 1972 के अंदर, जहां पर जितने भी भारत के अंदर चिड़ियाघर हैं और जो भी वन्य जीव संरक्षण है तो यहाँ पर कुछ एक स्ट्रैटेजीज ली जाएंगी एक्स सीटू मेजर्स के अकॉर्डिंग, वहाँ पर वो यहाँ पर मेजर्स लिए जाएंगे, वो उपाय वहाँ पर किए जाएंगे और सेंट्रल जू अथॉरिटी जो है वो इन सब चीज़ों को यहाँ पर देखेगी कि किस हिसाब से कैसी जगहों पर रखा जाना चाहिए, किस हिसाब से उनको बंद करके रखें, कहाँ तक खोल के रखें, कैसे उनका यहाँ पर हेल्थ कैसे देखनी है, बाकी सब चीज़ें जू अथॉरिटी यहाँ पर देखेगी। नेक्स्ट आ गया है Pullampara in dash became the first gram panchayat in the country to attain full digital literacy among its resident. तो पुल्लमपारा जो है ये कौन सी जगह पर पड़ता है जहां पर ये पहला ऐसा ग्राम पंचायत बना है पूरे देश के अंदर जिनके वहां पर पूरी तरीके से डिजिटल लिटरेसी आ चुका है, यानी कि डिजिटली वो लोग पढ़ाई वगैरह एजुकेशन के अंदर इन्वॉल्व हो गए हैं। तो आंसर क्या होगा, लिटरेसी से रिलेटेड बात है तो केरला आंसर करेक्ट हो जाएगा। पुल्लमपारा जो है ये केरल के अंदर पड़ता है, ये पहला ऐसा ग्राम पंचायत बना है जो पूरी तरीके से डिजिटल यहाँ पर हो गया है, लोगों के बीच में डिजिटल लिटरेसी यहाँ पर आ गई है, डिजिटल एजुकेशन इनको मिली हुई है। इनफैक्ट पंचायत ने जो ऐसे अंडर प्रिविलेज सेक्शन थे, जो ऐसे पिछड़े वर्ग भी थे, उनको भी यहाँ पर क्या कर दिया है, पूरी तरीके से डिजिटली उनको लिटरेट साक्षर कर दिया है। और पंद्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस में ये डीजी पूलमपारा प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था जिसके तहत ये करने में सक्षम हुए। इसके अलावा एक चीज़ और पूछता है कि that first village यानी कि फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सी जगह पर पड़ती है जहां पर सारे विलेजेस, सारे गांव के अंदर क्या है, पब्लिक लाइब्रेरी है, पब्लिक लाइब्रेरी है। तो आंसर यहाँ पर क्या होगा, ठीक है, तो याद रखना ये कहाँ का पड़ता है, ये आपका जमतारा झारखंड में पड़ता है। वहाँ के जितने भी गांव हैं उनके उधर एक पब्लिक, हर एक गांव में एक पब्लिक लाइब्रेरी इधर है। नेक्स्ट is यार basketball is the state game of which of the following state. इनमें से कौन से राज्य का यहाँ पर जो गेम है वो बास्केटबॉल इनका यहाँ पर राज्य खेल है, तो आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान जो है उसका राज्य खेल बास्केटबॉल है। बास्केटबॉल यहाँ पर दो टीमें होती हैं, दोनों तरफ पाँच पाँच प्लेयर होते हैं, एक रेक्टेंगुलर कोर्ट होता है और जनरली इंडोर्स यानी कि अंदर ये खेला जाने वाला खेल है। फिर एक आपसे क्वेश्चन अगर मैं पूछूं कि मलाखंब जो है, जिसका मतलब क्या है, रेसलिंग पोल, यानी कि मल्ल और खंब, मलाखंब, तो ये कौन से स्टेट का ये नेशनल कौन से स्टेट का ये स्टेट स्पोर्ट है? तो याद रखना आंसर हो जाएगा एमपी यानी कि मध्य प्रदेश का। और बास्केटबॉल कहाँ का है? राजस्थान का। Next is here the date of partition of Bengal sixteen October 1905, इसको किस रूप से मनाया जाता है? तो आपको पता होगा कर्जन जो है उसने यहाँ पर 1905 में क्या कर दिया था? बंगाल का विभाजन कर दिया था। लेकिन फिर 1911 में जो हार्डिंग गेज था उसने यहाँ पर क्या किया था? हार्डिंग ने यहाँ पर इसको रीयूनाइट कर दिया था, यानी कि वापस से पुनर्मिलन करा दिया था किसका? बंगाल का। आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा यहाँ पर अंग्रेज़ों के समक्ष अपने आप को यहाँ पर एकता दिखाने के लिए, अपने आप को एक यूनिटी दिखाने के लिए राखी बंधन दिवस मनाया गया इस बंगाल के विभाजन पर। ठीक है, तो रविंद्रनाथ टैगोर जी जो थे उन्होंने ये सुझाव दिया था कि बंगाल का जिस दिन विभाजन हुआ उसको हम राखी बंधन दिन दिवस मनाएंगे। इससे एक ब्रिटिशर्स जो अंग्रेज थे उनको एक स्ट्रॉन्ग मैसेज जाएगा कि हम लोग साथ हैं। तो इन्होंने यहाँ पर हिंदू और मुसलमानों से ये अनुरोध किया कि आप सब लोग ना एक दूसरे की कलाइयों पर राखी बांधिए, जो ये विभाजन किया उसके बाद भी इन लोगों को बता दीजिए कि हम लोग एक ही हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आया which of the following gas causes the irritant red haze in the traffic and congested places, यानी कि जो भी आपके बहुत ही भीड़ भाड़ वाले और यातायात वाले भीड़ भाड़ वाले जो स्थान होते हैं वहाँ पर कौन सी गैस ऐसी है जो है जो लाल धुंध का कारण बनती है और जलन पैदा इधर करती है। ऑप्शन आपके सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन, नाइट्रोजन या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड। आंसर हो जाएगा कार्बन नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है मैम, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है वो यहाँ पर क्या करती है, इसका कारण बनती है। तो देखो जो ऑटोमोबाइल इंजन होते हैं यानी कि जो भी कार वगैरह जो भी आपके वाहन होते हैं उनके अंदर बहुत हाई टेम्परेचर होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर पेट्रोल डीजल जो आपके फॉसिल फ्यूल होते हैं वो यूज़ होते हैं। तो पेट्रोल और डीजल जब जलते हैं तो यहाँ पर डाई नाइट्रोजन और डाई ऑक्सीजन ये दोनों कॉम्बिनेशन में इधर निकलते हैं और नाइट्रोजन ऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड इसमें से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बाहर आते हैं काफ़ी मात्रा में। और यहाँ पर जो ट्रैफिक और कंजस्टेड प्लेसेस में क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पर इंजन्स चल रहे होते हैं जिसकी वजह से ये फॉसिल फ्यूल बर्न होते हैं, तो उसकी वजह से यहाँ पर नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड्स हैं, नाइट्रोजन ऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड दोनों काफ़ी ज़्यादा निकलते हैं। तो जब भी यहाँ पर किसी जगह पर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्या होगा, हाई कंसंट्रेशन होगा, तो उससे एक तो जितने भी पौधे होते हैं उनके पत्ते नष्ट हो जाते हैं, उसके अलावा फोटोसिंथेसिस जो है उसका रेट भी ये कम कर देता है। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एक लंग इरिटेंट है, यानी कि वो आपके फेफड़ों के अंदर एक अलग टाइप की जलन कर सकता है, जिसकी वजह से बच्चों के अंदर कुछ एक समय के लिए रेस्पिरेटरी डिसीज यानी कि सांस लेने की प्रॉब्लम से रिलेटेड बीमारियां भी हो सकती हैं। Next is here who has officially become the first European women to command the International Space Centre. यहाँ पर इनमें से कौन सी ऐसी यूरोपियन महिला बनी है जो इंटरनेशनल स्पेस सेंटर को यहाँ पर कमांड करने वाली है, यानी कि उसकी कमान संभालने वाली है? आंसर हो जाएगा समंथा क्रिस्टोफोरेटी। समंथा क्रिस्टोफोरेटी ऐसी पहली यहाँ पर महिला बनी है, यूरोपियन महिला बनी है जो इंटरनेशनल स्पेस सेंटर को यहाँ पर संभालने वाली है, उसकी कमान। फिर अगर बात आती है कि इंटरनेशनल स्पेस सेंटर जो है इसको रशिया कौन से ईयर के एंड तक इसको छोड़ने वाला है, इससे एग्जिट करने वाला है, तो याद रखना 2024 तक इसको छोड़ने वाला है, एग्जिट करने वाला है। नेक्स्ट इज यार what is the atomicity of nitrogen. Nitrogen की यहाँ पर एटॉमिसिटी क्या होती है, यानी कि नाइट्रोजन के अंदर आपको कितने मॉलिक्यूल्स या नंबर ऑफ एक मॉलिक्यूल के अंदर नंबर ऑफ एटम्स कितने देखने को मिलेंगे। तो आंसर हो जाएगा मैम एक मॉलिक्यूल के अंदर नाइट्रोजन का जो एक मॉलिक्यूल होता है उसके अंदर यहाँ पर दो एटम जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं। तो total number of atom present in one molecule या कंपाउंड के अंदर उसको बोला जाता है एटॉमिसिटी, यानी कि नाइट्रोजन जो है उसको हम यहाँ पर क्या कहते हैं एज एन टू, यानी कि नाइट्रोजन के अंदर दो एटम्स अवेलेबल होते हैं, इसलिए एन टू से डिनोमिनेट करते हैं। नेक्स्ट इज यार when was the national anthem of India adopted. India की नेशनल एंथम जो है ये कब अडॉप्ट की गई थी? 26 जनवरी, 26 नवंबर, 24 जनवरी या फिर 15 अगस्त। तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ठीक है, तो याद रखना यहाँ पर नेशनल एंथम ऑफ इंडिया जो है जनगण मन, ये कब अडॉप्ट की गई थी? तो याद रखना ये जर्नली ना बंगाली ओरिजिनली सबसे पहली बार इसको बंगाली लैंग्वेज के अंदर लिखा हुआ लिखा गया था। रविंद्रनाथ टैगोर जी जो है उन्होंने इसको यहाँ पर लिखा था और इसका हिंदी वर्जन जो है ये संविधान सभा के अंदर नेशनल एंथम के तौर पर कब एक्सेप्ट किया गया? 24 जनवरी 1950, यानी कि हमारे गणतंत्र दिवस से दो दिन पहले यहाँ पर संविधान सभा जो है इसको अपना नेशनल एंथम यहाँ पर नियुक्त करती है। ये पहली बार कब गाया गया था? तो याद रखना ये पहली बार 27 दिसंबर 1911 में कोलकाता का जो क्या था अधिवेशन था इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का यहाँ पर जो सेशन हुआ था, अधिवेशन हुआ था कलकत्ता का, वहाँ पर 1911 में इसको पहली बार गाया गया था। लेकिन राष्ट्रीय गान इसको कब बनाया गया, राष्ट्रीय नेशनल एंथम कब बनाया गया? 24 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट इज यार who was the founder of Naujawan Bharat Sabha. Naujawan Bharat Sabha जो है इनके यहाँ पर जो फाउंडर यानी कि संस्थापक जिन्हें कहा जाता है वो कौन थे? तो याद रखना ये थे भगत सिंह। जो भगत सिंह जी थे इन्होंने 1925 के अंदर ये कहाँ पर आ गए, ये लाहौर वापस आ जाते हैं और एक साल के अंदर अंदर 1926 में ये यहाँ पर क्या करते हैं, अपने कलीग के साथ में मिलके एक नौजवान भारत सभा जो है उसका क्या करते हैं यहाँ पर फॉर्मेशन करते हैं और बाद में इसको क्या कर दिया गया था यहाँ पर बैन कर दिया गया था। तो ये आपको याद रखना है। Next is here a Kathakali performance begins with what. Answer यहाँ पर क्या होगा, केली कोतु, तोडायम, मारागम या फिर अली रप्पू। तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, फटाफट से सभी लोग आंसर करें इधर, करेक्ट आंसर क्या होगा।
ठीक है, आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा कथकली परफॉर्मेंस जो है मैम ये केली कोतु जो है वहाँ से शुरू हुआ था और यहाँ पर की जो ऑडियंस है वो यहाँ पर क्या करती है, उसको इसकी जो ऑडियंस की अटेंशन है उसके लिए यहाँ पर केली कोतु से शुरू होता है और उसके बाद में यहाँ पर क्या परफॉर्म किया जाता है, तोड़ायम, एक टाइप का यहाँ पर डांस फॉर्म जो है वो क्या किया जाता है, इधर परफॉर्म किया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, यहाँ पर क्या होता है कि ना कुछ एक भक्ति से जुड़ी हुई चीज़ें यहाँ पर पेशकश की जाती है, जहाँ पर एक या एक से ज़्यादा, एक या दो लोग मिलके यहाँ पर क्या करते हैं, भगवान से अपने आशीर्वाद लेने की कोशिश करते हैं। Next is here dash is a financial instrument through which Indian entities can raise money from overseas market in the rupee. यानी कि ये कौन सा ऐसा यहाँ पर वित्तीय साधन है जिसके माध्यम से भारतीय संस्थाएं विदेशी बाजारों में जो धन है वो रुपये के फॉर्म में क्या करती है, संचय कर सकती है, जुटा सकती है। तो याद रखना इसका आंसर क्या होगा, मसाला बॉन्ड। देखो ग्रीन बॉन्ड क्या होता है, ग्रीन बॉन्ड वो होता है जो किसी एक ग्रीन प्रोजेक्ट यानी कि क्लीन एनर्जी यानी कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली, पर्यावरण संबंधित या पर्यावरण के लिए उपयुक्त जो कार्य है उसके लिए जब किसी चीज़ का लोन लिया जाता है, जिस जिस लोन से, जिस बॉन्ड से, उस पैसे से क्या किया जाएगा, जो पर्यावरण है उसकी भलाई के लिए उसको यूज़ किया जाएगा या पर्यावरण का ख्याल रखा जाएगा, उसको कहते हैं ग्रीन बॉन्ड। मसाला बॉन्ड वो है जो यहाँ पर हम विदेशों से पैसा रेज करते हैं, विदेशों से जो पैसा उठाते हैं, लेकिन किस डिनोमिनेशन में, रुपी की डिनोमिनेशन यानी कि रुपये के अंदर जो पैसा बाहर से उठाते हैं। जनरली बाहर से कोई पैसा लोगे तो वो अपनी करेंसी में तुम्हें पे करेगा, लेकिन तुम यहाँ पर क्या कहते हो कि हमें ना रुपीज़ में ही चाहिए पैसा, तो उसको कहते हैं मसाला बॉन्ड। ये जनरली आपका जो ऑफशोर कैपिटल मार्केट यानी कि विदेशों की जो कैपिटल मार्केट शेयर बाजार होता है ना, वहाँ पर से आप ये बॉन्ड जो है इशू किए जाते हैं और ये रुपी टर्म्स यानी कि रुपये के रूप में इशू किए जाते हैं। इसका जो भी यहाँ पर इंटरेस्ट होगा और जो भी प्रिंसिपल रिपेमेंट होगा, यानी कि मान लीजिए इंडिया की कोई कंपनी बाहर से मसाला बॉन्ड के तहत, सपोज करिए एसबीआई बैंक जो है वो बाहर से मसाला बॉन्ड के तहत कोई पैसा वहाँ से उठा रहा है लोन के तौर पर, तो जाहिर सी बात है कि उसको ब्याज भी भरना पड़ेगा एसबीआई को और वहाँ पर जो उसने पैसा उठाया है वो भी वापस भरना पड़ेगा। लेकिन वो जब वापस पैसा भरेगा तो डॉलर की टर्म्स में भरेगा। जब पैसा आ रहा है इंडिया के अंदर मसाला बॉन्ड के थ्रू तो वो पैसा कैसे आ रहा है, रुपीज़ में आ रहा है, लेकिन जब हम उसको वापस पे करेंगे तो वो डॉलर्स की फॉर्म में जाएगा। मसाला बॉन्ड यहाँ पर क्या होता है, ये एक तरीके से ना करेंसी रिस्क जो होता है उसको कम करता है, यानी कि जब इंडियन रुपी हमें मिलेगा तो हमारे रुपी की वैल्यू कहीं कहीं ना कहीं यहाँ पर कम होगी और ये जो रिस्क है ये हम इन्वेस्टर्स को यहाँ पर क्या कर देते हैं, ट्रांसफर कर देते हैं। याद रखना केरला यहाँ पर पहला ऐसा इंडियन स्टेट बना जिसने मसाला बॉन्ड जो है वो इशू किया। Next is year in which year did trading commence on the National Stock Exchange of India, यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो है उसमें ट्रेडिंग जो है वो कब से शुरू हुई थी? तो आंसर हो जाएगा मैम 1992 में क्या शुरू होता है? नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। और ट्रेडिंग कब शुरू हुआ मैम? 1994, यानी कि दो साल बाद शुरू हुआ। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो है इसके हेडक्वार्टर कहाँ पर पड़ते हैं? इसके हेडक्वार्टर पड़ते हैं मुंबई में। और अभी रिसेंटली इसके नए एम डी एंड सी ओ चुने गए जिनका नाम क्या है? आशीष कुमार चौहान। ठीक है, ये आपको यहाँ पर याद रखना है। कौन सी ईयर में इसका फॉर्मेशन हुआ था? तो मैम इसका फॉर्मेशन हुआ था 1992 में, जब आपका सेबी यानी कि Security Exchange Board of India का भी फॉर्मेशन हुआ था। Next is here which sea has no land boundaries around it. इनमें से कौन सा ऐसा सी यानी कि समुद्र है जिसके पास में यहाँ पर क्या है, लैंड बाउंड्रीज चारों ओर से कोई थल सीमा नहीं है। ऑप्शन है आपके Sargasso Sea, Red Sea, Arabian Sea या फिर मेडिटेरियन यानी कि भूमध्य सागर। तो आंसर क्या हो जाएगा, जो सरगासो सी है ये चारों तरफ से अटलांटिक ओशन जो है उससे क्या है, घिरा हुआ है, यानी कि ये एक लौता ऐसा समुद्र है जो बिना किसी लैंड बाउंड्री के है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कौन सा सी है, ये कौन सा सागर है, सरगासो सागर है। और यहाँ पर ये चारों तरफ से इसके पानी ही पानी है। और ये पानी किसका है, ये नॉर्थ अटलांटिक ओशन के बीच में पड़ता है सरगासो सी। तो ये आपको याद रखना है। Next is here which river is the largest tributary of Indus river. Sindhu नदी की सबसे बड़ी जो सहायक नदी है वो कौन सी है, आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो याद रखना सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी जो है वो है आपकी चेनाब नदी। तो चेनाब नदी जो है यहाँ पर इंडस रिवर की सबसे बड़ी कहलाती है। चेनाब रिवर जो है ये यहाँ पर आ, कहाँ पर आके मिलती है, तो याद रखना इंडस रिवर की ना ऐसी और भी पांच ऐसी ट्रिब्यूटरीज हैं, सहायक नदियां, जैसे कि झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलज। तो याद रखना यहाँ पर इनमें से सबसे ज़्यादा क्या है, झेलम जो है वो चेनाब में आके मिल जाती है, रवि, ब्यास और सतलज भी ये किस में आके मिल जाती है, चेनाब नदी में आके मिल जाती है। और फिर अल्टीमेटली इकलौती चेनाब जो है आगे जाके किससे मिल जाती है, इंडस यानी कि सिंधु नदी से मिल जाती है। कहाँ पर जाकर मिलती है, तो ये आपके मिठानकोट में जाके मिलती है। मिठानकोट कहाँ पर पड़ता है, तो ये पाकिस्तान में एक जगह है मिठानकोट पंजाब, वहाँ जाकर ये पड़ता है। और वो जगह जो है वहाँ पर इंडस और चेनाब एक जगह आके मिलती हैं। उसी चीज़ को क्या बोलते हैं, पंचनद भी बोलते हैं। ठीक है, ये पाकिस्तान में पड़ता है, पहले ये पंजाब वाला इंडिया का जो पंजाब एरिया था वहाँ पर पड़ता था। ठीक है, तो इसीलिए पंजाब का मतलब क्या है, जहाँ पर पांच नदियाँ बहती हैं, पंच मतलब पांच, आब का मतलब पानी। और ये लास्ट में सिंधु नदी जो है ये कहाँ जाके गिर जाती है, अरब सागर पर। लेकिन अगर पूछेगा सिंधु नदी निकलती किस तरह से है, तो ये कैलाश पर्वत से निकलती है, तिब्बत के पास में मानसरोवर लेक जो है, ये झील जो है इसकी क्या है, इसका सोर्स है जहां से ये निकलती है। नेक्स्ट is यार थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स के अंदर किसने गोल्ड मेडल जीता मेंस 1500 मीटर रन के अंदर, गोपी थोनाकल, अविनाश, परवेज या नितेंद्र। आंसर क्या हो जाएगा, तो याद रखना परवेज खान जो है उनको यहाँ पर क्या किया गया है, वो मेंस 1500 मीटर रन के अंदर इन्होंने क्या किया है, गोल्ड मेडल जीता है। किसके अंदर, थर्टी सिक्स नेशनल गेम्स जो हुए 36 नेशनल गेम इस बार कहाँ पर हुए हैं? तो मैम ये हुए हैं गुजरात के अंदर, अक्टूबर में ये चले हैं, 12 अक्टूबर को ये ख़त्म हुए हैं। गुजरात की भी छः सिटीज़ जो है, यानी कि छः शहरों के अंदर इनको क्या कराया गया है, होस्ट कराया गया है। और अगर आपसे पूछेगा कि अगले साल जो थर्टी सेवेंथ नेशनल गेम्स होंगे ये कहाँ पर रखे गए हैं, तो याद रखना ये गोवा के अंदर रखे गए हैं। उसके अलावा अजय कुमार ऑफ उत्तर प्रदेश, इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है और अरुण वास्क जो मध्य प्रदेश के हैं, इन्होंने क्या जीता है, ब्रॉन्ज मेडल यहाँ पर जीता है 1500 मीटर रन के अंदर। Next is here which of the following cells have nuclear material with a nuclear membrane. इनमें से कौन सा ऐसा सेल है जिसके अंदर न्यूक्लियर मटेरियल और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के साथ में मिलता है, यानी कि जो झिल्ली है वो नाभिकीय पदार्थ के सहित आता है, केंद्रीय झिल्ली। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा मैम यूकैरियोटिक सेल जो है यहाँ पर ये क्या आता है, इसका एक वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस होता है इस टाइप का, और आसपास क्या होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है। और यूकैरियोटिक सेल कैसे सेल होते हैं, ये एनिमल्स के अंदर, हम लोगों के अंदर और एनिमल्स के अंदर ये पाए जाते हैं। प्रोकैरियोटिक सेल क्या होते हैं फिर मैम, यहाँ पर इनके पास में न्यूक्लियर मटेरियल तो होता है लेकिन न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है जो आपस आसपास में एक परत जो इसके आसपास बनाती है। और जनरली प्रोकैरियोटिक सेल जो होते हैं ये किसके किसमें देखे जाते हैं, बैक्टीरिया वगैरह में। फिर वाइट ब्लड सेल जो है ये ह्यूमन ब्लड के अंदर पाया जाता है, ये एक सिंगल चेंज सेल होता है जो अपनी शेप जो है, जो अपना आकार है वो चेंज करता रहता है। जो एग होता है एक हेन का, वो एक सिंगल सेल यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है और यहाँ पर ये इतना बड़ा होता है कि जिसको हम आसानी से देख पाते हैं। तो इस टाइप का ये एक सेल होता है एग। Next is here who among the following can remove the chairman of a state public service commission. तो अब ये जानने की जरूरत है, देखो अगर यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन होगी, यानी कि ये किससे रिलेटेड है, संघ से रिलेटेड है, ये आपका ये जो सर्विस कमीशन है तो इसको अपॉइंट कौन करता है, तो इसका चेयरमैन, इसके जो मेंबर्स होंगे उन दोनों को अपॉइंटमेंट अपॉइंटमेंट कौन करता है, अपॉइंटमेंट करता है राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट। लेकिन अगर स्टेट लेवल पर बात करें पब्लिक सर्विस कमीशन का, तो इसका चेयरमैन कौन अपॉइंट करता है, तो जैसे यहाँ पर यूनियन के स्तर पर आपका राष्ट्रपति होता है, वैसे ही जो आपका स्टेट है उसके स्तर पर कौन होता है, गवर्नर होता है। तो याद रखना, लगाता कौन है गवर्नर, हटाता भी कौन है गवर्नर। जैसे राष्ट्रपति यूपीएससी का चेयरमैन मेंबर को लगाता भी राष्ट्रपति है, और अगर यूपीएससी का चेयरमैन हटाएगा तो कौन हटाएगा, राष्ट्रपति ही हटाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर याद रखना, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के जो चेयरमैन और मेंबर होते हैं उनका टर्म भी छः साल का होता है या फिर बासठ साल का होता है, जो भी वो ये पहले अचीव कर ले। छः साल अगर उनको जल्दी पूरे हो गए हैं तो हट जाएंगे, बासठ साल पहले हो गए हैं तो हट जाएंगे। अगर बात करेगा कि यूपीएससी के चेयरमैन और मेंबर्स का, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन और मेंबर का, तो याद रखना उनकी भी टर्म होता है छः सालों का और sixty five years of age, जो भी यहाँ पर ये पहले अटेन कर लें, ठीक है।
प्रेसिडेंट जो है वो चेयरमैन और मेंबर्स हटा सकता है यूपीएससी के, लेकिन ये इंक्वायरी उनके ऊपर कौन बिठाएगा? इंक्वायरी उनके ऊपर बिठाएगा सुप्रीम कोर्ट। नेक्स्ट यहाँ पर who was appointed as the national president of Indo American Chamber of Commerce. जो India American Chamber of Commerce है उसका नेक्स्ट नेशनल प्रेसिडेंट जो है, राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है वो किसको नियुक्त किया गया है? तो आंसर क्या होगा? विक्रम सिंह, ललित भसीन, दानी सालू या फिर रेमो कामकी। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? आंसर हो जाएगा ललित भसीन जो है उनको यहाँ पर राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया है। ये लॉयर रह चुके हैं, काफ़ी जाने माने लॉयर हैं ये। तो याद रखना यहाँ पर नेशनल प्रेसिडेंट बनने से पहले Indo American Chamber of Commerce का ये भसीन जो थे ये यहाँ पर क्या थे? एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट थे चैम्बर के। भसीन जो है यहाँ पर फिफ्टी फोर्थ नेशनल प्रेसिडेंट बने हैं किसके? Indo American Chamber of Commerce के। जो यहाँ पर सेटअप कब हुआ था? ये जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स है ये 1968 के अंदर अक्टूबर मंथ के अंदर इसको सेटअप किया गया था। हेडक्वार्टर्स यहाँ पर क्या है? हेडक्वार्टर्स है मुंबई के, और एनपीसीआई जो है यहाँ पर यूपीआई, आईएमपीएस और ये सब टाइप की यहाँ पर पेमेंट सिस्टम्स पहुँचाता है, जो इसके तहत ये किसको देखता है? एनपीसीआई को भी आपका Indo American Chamber of Commerce जो है उसके अकॉर्डिंग इसको यहाँ पर क्या करता है? देखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, World Space Week is observed every year from fourth of October till tenth of October, यानी कि चार अक्टूबर से लेके दस अक्टूबर तक यहाँ पर क्या लगाया गया है, हर साल क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड स्पेस डे मनाया जाता है, स्पेस वीक मनाया जाता है। इसका थीम क्या रहा ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो वर्ल्ड स्पेस वीक जो है ये एक अंतर्राष्ट्रीय यहाँ पर क्या है, सेलिब्रेशन है जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, और यहाँ पर ह्यूमन कंडीशंस को बेटर करने के लिए, बेहतर बनाने के लिए इसको यहाँ पर मनाया जाता है। तो याद रखना यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली जो है उसने ना 1999 के अंदर इसको डिक्लेयर किया था वर्ल्ड स्पेस वीक को, जो हर साल होता है चार अक्टूबर से लेकर दस अक्टूबर के बीच में। इसका थीम रखा गया स्पेस एंड सस्टेनेबिलिटी। ठीक है, अब आपको क्या-क्या चीजें याद रखनी है। दो यहाँ पर ऐसे बड़े इवेंट हुए। चार अक्टूबर 1957 में सबसे पहली बार ह्यूमन मेड अर्थ सैटेलाइट जो है लॉन्च किया गया। नाम क्या था उसका? स्पुतनिक वन था। ठीक है, रशिया की ये थी और पहली ऐसी मानव निर्मित अर्थ सैटेलाइट यहाँ पर लॉन्च की गई। फिर आता है दस अक्टूबर 1967, यहाँ पर क्या किया गया, तो यहाँ पर जो आपके ट्रीटी ऑफ प्रिंसिपल्स थे, जो यहाँ पर स्टेट की एक्टिविटीज को क्या कर रहे थे, जो उसको उसको गवर्न करने के लिए, उसको देखने के लिए, उसकी देखभाल करने के लिए, किसके regarding, exploration and peaceful uses of outer space, यानी कि जो भी हमारा बाहरी मंडल है, स्पेस जो है, अंतरिक्ष जो है, उसके अंदर एक्सप्लोर जो किया जाए वो पीसफुल यूजेस हो, वहां पर शांतिपूर्वक मून, स्पेस और जो और बाकी सारे ग्रह या बाकी सारी चीजें हैं उनका अच्छे से यहाँ पर ऑब्जर्व किया जाए। Next is here Araku Valley, a tourist resort is located near which of these states of South India. ये अराकू वैली जो है, अराकू घाटी, तो अराकू घाटी जो है ये एक पर्यटन स्थल है, ये दक्षिण भारत में कौन सी जगह पर पड़ता है, किस जगह के पास में पड़ता है, तो आंसर क्या हो जाएगा मैम, ये आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम जो है उसके पास में पड़ता है। तो ये एक हिल स्टेशन है आंध्र प्रदेश के अंदर।
ये आपका विशाखापट्टनम से कुछ 120 किलोमीटर दूर पड़ता है। विशाखापट्टनम को विजाग भी कहते हैं और विशाखापट्टनम पोर्ट विजाग पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर ये आपका कौन से घाट पर स्थित है? ईस्टर्न घाट यानी कि पूर्वी घाट जो है वहाँ पर स्थित है। इसके पास में घाटी के साथ साथ यहाँ पर कुछ एक वाटरफॉल्स यानी कि झरने भी हैं और यहाँ पर काफ़ी नदियाँ इसके पास से जाती हैं। ट्रेन एंड रोड्स जो है उसके थ्रू आप इस हिल स्टेशन पर पहुंच सकते हैं। Next is here Jeswin Aldrin is associated with which of the following sport. Jeswin Aldrin जो है इनमें से कौन से खेल से संबंधित है? आंसर क्या होगा? Long jump, rifle shooting, swimming, boxing, क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? तो याद रखना जेस्विन अल्ड्रिन जो है ये लॉन्ग जंपर है। और ये क्वेश्चन क्यों पूछा जा सकता है? क्योंकि अभी इन्होंने क्वालिफाइड किया है 2023 के वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए। 8.26 मीटर का यहाँ पर इनका क्या था, ये इनका स्कोर था, जबकि यहाँ पर क्वालिफिकेशन के लिए 8.25 मीटर यहाँ पर मार्क रखा गया था। नेशनल गेम के अंदर इन्होंने फाइनली इसको क्या किया, यहाँ पर अचीव किया, इसको अटेम्प्ट किया। ठीक है, so that's it for today. I hope that you like the session. अगर आपको एफसीआई के लिए या ssc के लिए कोई भी कोर्स परचेज करना है, मेरा पेड बैच अगर परचेज करना है तो आप शीतल कोड यूज़ कर सकते हैं। आपको मैक्सिमम अभी 55% का ऑफ मिल जाएगा। अठारह अक्टूबर तक आपका फेस्टिव ऑफर चल रहा है, तो 55% का ऑफ यहाँ पर मिलके आप मैक्सिमम यहाँ पर अचीव कर सकते हैं। और इसके अलावा आप चैनल को लाइक कर दीजिएगा, subscribe to the channel and video को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much everyone. Bell icon दबा सकते हैं, क्लास की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। हर हर बार हर वीक यहाँ पर जो भी वीकली टेस्ट होता है ये आपका बिल्कुल फ्री होता है Oliveboard APP पर, तो इसको आप दे सकते हैं। Thank you so much everyone, bye bye and take care.